नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे एंड मैं हूं आपका मेंटोर shivansh bhasin. आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि ट्यूसडे को हम कौन से STOCKS पे ट्रेड कर सकते हैं, प्लस NIFTY/BANK NIFTY का क्या सेटअप रह सकता है। मंडे को जैसा आप लोगों को पता है कि स्टॉक मार्केट की हॉलीडे है एंड इन सबसे पहले आप लोगों को मैं हैप्पी होली कहना चाहूंगा एंड प्लीज पक्के रंग के साथ बिल्कुल मत खेलेगा, गुलाल के साथ ही खेलिएगा, ज्यादा पानी का यूज बिल्कुल भी मत करिएगा एंड बस मिठाइयाँ खाइए एंड एंजॉय करिए। तो बात करते हैं ट्यूसडे की, तो NIFTY/BANK NIFTY के सेटअप के ऊपर बात करते हैं। प्लस गाइस ट्यूसडे को जब मार्केट ओपन होगी बैंकिंग सेक्टर के लिए एक अच्छी न्यूज आ सकती है और आ चुकी है और शायद उस पर बैंकिंग सेक्टर के कुछ STOCKS रिएक्ट करें। सो यहां पर मैं ऊपर एक वीडियो डाल दूंगा, उस वीडियो को आप चेक कर सकते हैं या फिर मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक डाल दूंगा, या जैसी ये वीडियो एंड होगी विद इन वीडियो एंड होने के 10 सेकंड में आपको वो वीडियो शो कर जाएगी, आप उसे जाके जरूर देख सकते हैं। ठीक है, वहां पर आपको पता चल जाएगा कौन से कौन से STOCKS पे आप एक्स्ट्रा 5 STOCKS जो मैं आप बताता हूं, एक्स्ट्रा 4 STOCKS और उस पे है जिस पे आप ट्रेड कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ही अपनी एनालिसिस स्टार्ट करते हैं ऑन निफ्टी। निफ्टी, सबसे पहले बैंक निफ्टी पे अपनी एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं एंड आप क्लियर बेसिस पे देख पा रहे हैं कि bank Nifty is trading in a downward. ठीक है, bank Nifty is continuously making its lower lows and lower highs, आपको यहां पर क्लियरली दिख रहा है। ठीक है, continuously lower lows and lower highs form कर रहा है, तो यानी कि अभी तक यहां पर एक बाय का सिग्नल जनरेट नहीं हुआ है। ठीक है, बाय का जनरल इंडिकेट होने के लिए हमारे पास दो चीजें होनी चाहिए। पहला कि अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करके ऊपर जाए, यह हमारा पहला सिग्नल होगा, पहला इंडिकेशन होगा। दूसरा इंडिकेशन जो परफेक्टली इसे कंफर्म करेगा कि अब रिवर्सल आ चुका है वो ये है, जब अपने प्रीवियस हाई को ब्रेकआउट देके ऊपर जाएगा, उसके बाद उसे दोबारा एक बार नीचे आना है। जब वो दोबारा नीचे आएगा तो अपने प्रीवियस लो को ब्रेक ना करे एंड दोबारा वो ऊपर जाना स्टार्ट करे और अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करे। सो तभी हमें कंफर्मेशन मिलता है कि एक higher highs and higher lows का ट्रेंड स्टार्ट हो चुका है। अभी right now it's continuously making lower lows and lower highs, तो हम लोगों को बाय साइड की तरफ तो बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करना, या हम लोग कुछ पॉइंट्स मतलब 100 या 150 पॉइंट्स तक के लिए अगर कर पाए तो कर सकते हैं। ठीक है, सो मैं इसे हटा देता हूं एक सेकंड के लिए। यहां पर आपको क्लियर बेसिस पे दिख रहा होगा कि ये एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल है। ये मैंने अर्ली चार्ट ओपन करा हुआ है, तो एक स्ट्रांगली रेड कैंडल है एंड आप देख सकते हैं इसके नीचे ही पूरे टाइम मार्केट ट्रेड करी है, पूरे टाइम बैंक निफ्टी ट्रेड करा है। सो हम लोग क्या कर सकते हैं, करंट प्राइस जो बैंक निफ्टी का भी है वो है 33,445 का। अभी है 33,445 का एंड I personally think कि जब ये 33,600 के ऊपर जाएगा, यानी कि इस ब्लैक लाइन के ऊपर जाएगा, हम लोगों को एक अच्छा trading सेटअप मिल सकता है। अब मैंने आप लोगों को बोला it's continuously making lower lows and lower highs, तो यानी कि हो सकता है शायद अभी भी lower lows and lower highs form करे। सो इसका हाई के बारे में बात करते हैं।
इसका जो हाई है वो है ये लेवल पे, यानी कि 34,200 पे, यानी कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 600 पॉइंट्स ऊपर। सो हम लोग कौन से टारगेट्स तक पहुंचे कि हम लोगों को प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर देनी है। So let me use a Fibonacci retracement and I personally think कि 33,800 या 33,000, 34,000 के आसपास टू टू फोर हंड्रेड पॉइंट्स के बीच में आप अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं एंड आप वेट कर सकते हैं कि वो नीचे आ जाए दोबारा इस लेवल से, तो आपको शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी मिल जाएगी। बट अगर ये ब्रेकआउट दे देता है अपने प्रीवियस हाई को, then it's well and good, आपको ट्रेड नहीं करना ब्रेकआउट पे, ठीक है। वो नीचे आने दो उसे, जितना ऊपर जाना है जाने दो, बट एक बार वो नीचे डेफिनेटली आएगा। जब वो नीचे आएगा तो उसके लिए हो जाएगा एक प्रीवियस लो। अगर उसने अपने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा और वो दोबारा ऊपर जाना स्टार्ट करा, that's the time you have to buy for a swing trading. और ये जो पूरी मूवमेंट थी, ये जो पूरी मूवमेंट थी, ऐसी पूरी मूवमेंट आप बाय साइड में भी कैप्चर कर पाओगे, ठीक है। So let me open Nifty chart as well. Nifty के चार्ट पे भी आप यहां पर क्लियरली बेसिस पे देख पा रहे हैं कि it's continuously on a down side movement and ये बिल्कुल डाउन साइड मूवमेंट पे ही ट्रेड कर रहा है। एंड uh, मुझे लगता है कि अभी भी ये और नीचे जा सकता है या फिर और ऊपर जा सकता है। सो, आपका और बैंक निफ्टी का सेम सिनेरियो है। अब बैंक निफ्टी की अगर मैं बात करूं और निफ्टी की बात करूं तो आप देख सकते हैं दोनों एग्जैक्ट मिड पे हैं, एक पूरी की पूरी फॉल के, ठीक है। सो, अगर मैं इसके टारगेट्स की बात करता हूं तो this is the top, this is the bottom and I personally think कि दिस और and this should be our target. और ये 200 देखा एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज भी है कि वहां तक पर्टिकुलर स्टॉक या इंडेक्स जा सकता है। अब बाय कब करना है उसके बारे में बात करते हैं। तो बाय के लिए let me open 15 minutes time frame and let's check, ठीक है। अगर हम लोग बाय करते हैं तो I think this should be our entry point. Let me make it, yes, आपको यहां पर क्लियर वे में दिख रहा है कि यहां पर आप एक बाइंग सेटअप डेफिनेटली जनरेट करके चल सकते हैं। I think it's forming an head and shoulder pattern, bullish head and shoulder pattern. अगर इसका ब्रेकआउट आता है you can go for a buy 14,640 से लेके 14,740 के आसपास तक के टारगेट्स होंगे। But you don't have to wait for the whole target, for the second target. आप बीच में ही एग्जिट कर सकते हो जिसपे आपका जो रिस्क है वो कम होए और आप अर्ली एग्जिट कर पाओ, ठीक है। So let's talk to stocks first and our first stock is TVS Motor. So let me open TVS Motor charts. Yes, so TVS Motors के बारे में बात कर लेते हैं and let me open daily time frame first of all. जब मैं डेली टाइम फ्रेम ओपन कर रहा हूं तो यहां पर आपको एक क्लियरली एक पैटर्न दिख रहा होगा, जिस पैटर्न के बारे में मैं बहुत बार बात कर चुका हूं। This particular pattern is called a Gartley pattern and let me show you this pattern.
यस, आप यहाँ क्लियर वे में देख सकते हैं this particular pattern is formed a Gartley pattern. And आप इस कैंडल को जरा ऑब्जर्व करिए, सिर्फ आप, आपको कैंडल स्टिक्स को फॉलो करना है, ठीक है। A continuous down downward movement and आप देख सकते हैं यहाँ पर एक रिजेक्शन एग्जैक्ट इस लेवल में मिला, it formed an hammer candle. Hammer candle form करने बाद एक गैप अप ओपनिंग हुई है, आप देख सकते हैं सिंपल एक गैप अप ओपनिंग हुई है एंड एग्जैक्ट अपने प्रीवियस कैंडल के ऊपर जाके इसने अपनी क्लोजिंग करी है और दैट्स अ गुड साइन, ठीक है। चलिए ज्यादा स्टडी करते हैं और एंट्री लेवल फाइंड करने की कोशिश करते हैं इस लेवल पॉइंट पे, ठीक है। तो to find the entry level let me draw that Fibonacci retracement and I think कि देखिए 78.6% से पर्टिकुलर स्टॉक रिवर्स कर रहा है और एग्जैक्ट जो रेजिस्टेंस आ रहा है वो 61.8% फिबोनाची लेवल पे आ रहा है। Which level is this and 574 का लेवल है जो कि एक इंपॉर्टेंट लेवल है। आप इस लेवल के ब्रेकआउट के ऊपर बाय कर सकते हैं। And let me open 15 minutes time frame as well, और 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे भी आपको क्लियर बेसिस पे दिख जाएगा कि एग्जैक्ट 574 पे एक 200 डे का मूविंग एवरेज है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, जिसके ऊपर ब्रेकआउट पे आपको एक अच्छी मूवमेंट देखने को मिल सकती है। तो I think ये स्टॉक ट्यूसडे को बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकता है, तो इस पर्टिकुलर स्टॉक को डेफिनेटली ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। And our second stock is TORNTPHARMA, जिसके बारे में हम लोग बात पहले भी कर चुके हैं। Let me open daily time frame. आप क्लियर बेसिस पे देख सकते हैं कि it's continuously in a channel, एक डाउनवर्ड स्लोपिंग चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है एंड इसने एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनाया ऑन अ डाउनसाइड बेसिस पे। एग्जैक्ट आप अपने सपोर्ट से ये बाउंस करा, उसके बाद एक रेजिस्टेंस लेवल पे ट्रेड कर रहा था एंड आप क्लियरली यहां पर देख सकते हैं कि इसी लेवल पे इसने एक head and shoulder pattern form करा है। Let me show you clear basis पे यहां पर आप देख पा रहे हैं कि एक head and shoulder pattern form हुआ है और जैसे ही इसका ब्रेकआउट हमें देखने को मिलता है अराउंड अराउंड करंटली प्राइस जो इसका भी चल रहा है वो चल रहा है 2460 के आसपास तक का। एंड अगर इसका ये ब्रेकआउट देता है इस पर्टिकुलर लेवल का तो I think ये अच्छी मूवमेंट दे सकता है। सो आपको बाय करना है इस पर्टिकुलर स्टॉक को अराउंड 2460 के 65 66 के ऊपर and I think the target should be around 2500 के आसपास तक का, जो कि I think इजीली अचीवेबल है, ठीक है। सो ये है TORNTPHARMA। इसी एक के साथ एक और फार्मा सेक्टर में एक और स्टॉक है, that is doctor Reddy. Doctor Reddy एक और स्टॉक में बाय के लिए लेकर आऊँ आप लोगों के लिए। Let me open this. आप यहाँ पर देख सकते हैं सिंपल मैंने डिमांड एंड सप्लाई जोन को यूज करा है एंड उसके बेसिस पे ही हम लोग ये ट्रेड को फाइंड कर रहे हैं एंड सिंपल कैंडल स्टिक की साइकोलॉजी को समझ रहे हैं, ठीक है। आप यहाँ पर इजीली बेसिस पे देख सकते हैं कि स्टॉक ने क्या करा। This is the support, support, support. जैसे ही सपोर्ट ब्रेक हुआ वहां पर रीटेस्ट करा एंड दोबारा नीचे आया। नीचे आने के बाद दोबारा ऊपर जा रहा है। अब आप कैंडल्स को जरा अच्छे से ध्यान से समझेगा। ऊपर गया, मल्टीपल टाइम इधर रिजेक्शन देखने को मिली है, उसके बाद नीचे आया और नीचे भी हम लोग देख रहे हैं कि वो नीचे जाने की भी कोशिश नहीं कर रहा। उसके बाद क्या हुआ, वो ऊपर गया, एक गैप अप की तरफ ऊपर खोला एंड जो क्लोजिंग प्राइस था उसी के ऊपर जाके उसने अपनी क्लोजिंग दिया और एक बुलिश हैमर कैंडल के थ्रू फॉर्म में इसने क्लोजिंग दिया। सो, अभी भी यहां पर हम लोग बाय नहीं कर सकते, बट जब इस लेवल के ऊपर क्लोज करेगा, करंट प्राइस की अगर मैं बात करूं तो करंट प्राइस चल रहा है इसका 4406 रुपीस का। अगर ये 4420 के ऊपर निकलना स्टार्ट करता है तो डेफिनेटली एक अच्छी बाइंग मोमेंटम हमें देखने को मिल सकती है, जो कि आराम से इसे 4480 या 4460 के आसपास तक का लेकर जा सकती है। सो स्विंग trading भी कर सकते हैं एंड आप लोग इंट्राडे भी कर सकते हैं, बट स्विंग trading तभी करेगा जब आपको एक कंफर्मेशन भी मिल जाए कि अपने प्रीवियस हाई को अपने इंडेक्स ब्रेक करके ऊपर जा रहे हैं। और लास्ट स्टॉक इज सेल, जो कि मैं बाय करने की सलाह दे रहा हूं आप लोगों को। सेल पे आप क्लियर बेसिस पे देख सकते हैं कि एक just wait a second, let me remove this Fibonacci retracement. आपको यहां पर क्लियर बेसिस पे दिख रहा होगा कि एक राइजिंग ट्रायंगल पैटर्न के अंदर ये काम कर रहा था, एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा था and eventually it gave a breakout from this level और एक रेंज के अंदर काम कर रहा है। अब इसने इस लेवल से ब्रेकआउट दे दिया। करंट प्राइस जो सेल का चल रहा है दैट इज 76.75 का। अगर 77 के ऊपर भी निकलता है तो भी आप बाय कर सकते हैं and I think the target should be 78 to 80 rupees का, मतलब एक से दो रुपए और मतलब दो से ढाई परसेंट से चार परसेंट तक का रिटर्न है जो आप इंट्राडे के अंदर या दो दिन के अंदर हासिल कर सकते हो। सो स्टॉक को याद रखिएगा, 77 के ऊपर बाय है। मैं लेवल्स यहां लिख दूंगा, डोंट वरी, एंड आप लोगों को अच्छे से प्रोवाइड हो जाएगा। सो ट्यूसडे से मैं स्टार्ट कर रहा हूं कि मैं Telegram Channel पे आप लोगों को लेवल्स प्रोवाइड करवाना स्टार्ट करूं and daily updates live market पे भी प्रोवाइड कराना स्टार्ट करूं। सो फॉर दैट आप डिस्क्रिप्शन पे जा सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने Telegram का लिंक डाल रखा है, वहां पर आप ज्वाइन हुई है। अगर आप नए हैं और अगर आप, आप नए हैं और आपको वीडियो का कंटेंट पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब डेफिनेटली कर सकते हैं। Let's aim for thousand likes in this video और मैं और वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर आते रहूंगा। सो, आप देख सकते हैं कि Telegram का लिंक मैंने नीचे डाल रखा है, आप उसे जाके ज्वाइन करिए, सब्सक्राइब करिए एंड वहां पर मैं आप लोगों को मॉर्निंग के बेसिस पे डेली अपडेट्स और जो भी STOCKS मैंने रिकमेंड करे हैं उसकी perfect buying entry with target and stop loss provide करवा दूंगा। सो, तब तक के लिए bye bye and don't forget to watch that video जिसमें बैंकिंग सेक्टर को बेनिफिट हुआ और कौन से STOCKS बढ़िया कर सकते हैं। नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा या फिर यहां पर आपको वीडियो शो कर रही है। तो मैं shivansh bhasin मिलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।